पांच बंदरों को एक पिंजरे में रखा गया और साथ में एक सीढ़ी थी जिसके ऊपर कुछ केले रख दिए गए। कुछ टाइम गुजरा और भूख ने सताया तो एक बंदर ऊपर चढ़ा के केले खाए, मगर जैसे ही वो ऊपर चढ़ा एक्सपेरिमेंटर ने नीचे वाले बंदरों पर ठंडा पानी डालना शुरू कर दिया। पानी पड़ते ही वो शोर मचाने लगे। शोर सुनकर ऊपर जाने वाला बंदर भी घबरा कर नीचे आ गया। जब पांच सात बार ऐसा ही हुआ तो सब बंदर समझ गए कि water comes whenever we go up. अब भूख के सताने पर जैसे ही कोई बंदर ऊपर जाने लगता, नीचे वाला खुद ही उसे वापस खींच लाता और मारना शुरू कर देते, ऊपर ना चढ़ने देते। आफ्टर फ्यू आवर्स इनमें से एक बंदर निकालकर एक नया बंदर डाला गया। उसने आते ही पहला काम यह किया कि ऊपर चढ़े और केले खाए, मगर जैसे ही वो ऊपर चढ़ने लगा बाकी बंदरों ने उसे वापस खींचा और मारना शुरू कर दिया। वो परेशान तो हुआ, मगर क्या करता, चुपचाप कोने में जा बैठा और देखता रहा कि जब भी कोई ऊपर जाता इसे मारा जाता है। कुछ देर बाद एक और बंदर निकालकर नया बंदर डाल दिया गया। उसने भी आते ही ऊपर चढ़ना चाहा तो उसके साथ भी यही हशर हुआ। But now it was an interesting scene कि मारने वाले में वो नया बंदर भी शामिल था जिसने पानी वाला मंजर कभी ना देखा था। यूं ही एक एक करके सब बंदर तब्दील कर दिए गए, मगर मामला वही रहा कि जब भी कोई बंदर ऊपर चढ़ता उसे नीचे खींचकर मारना शुरू कर दिया जाता। हालांकि इन नए बंदरों को मालूम तक नहीं था कि ये काम क्यों शुरू किया गया था। हम भी यही करते हैं और रीजन सिर्फ एक ही होता है कि we have seen others to do the same. Even though we all know that just because something is traditional is no reason to do it, but still we are doing it. हमारे मुआशरे में बहुत से ऐसे रस्म रिवाज फिक्स्ड हो गए हैं जिनका फाइनल एंड बिगेस्ट आर्गुमेंट यही होता है कि हमने दूसरों को देखा है, जबकि उनका कुरान, हदीस या बुजुर्गान दीन की तालीम में कहीं जिक्र नहीं होता। हालांकि हमारे लिए तो रोल मॉडल यही है। As Muslim we are responsible for this कि हम जिस रास्ते पर चलें we have to confirm कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं अनजाने में खुदा और रसूल के मुखालिफ रास्ते पर चल रहा हूँ। थोड़ा सा सोचिए कि ज़माने के रस्म रिवाज और ये सोच के कि लोग क्या कहेंगे, अपनी दुनिया और आखिरत को ख़राब ना कीजिए।
For more Islamic and informative videos, subscribe to Dawat-e-Islami YouTube channel and click on the bell notification.